जय हिंद दोस्तों, Rakshit khanna के इस चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस video में मैं आपको कुछ सैनिक जानकारियां दूंगा। चलते हैं पहली जानकारी की तरफ। दोस्तों PCDA और सीजेडी की तरफ से एक स्पर्श का आउटरीच प्रोग्राम कंडक्ट किया जा रहा है और ये होगा कहां पे? ये होगा अर्रा बिहार में, पटना बिहार और मुजफ्फरपुर बिहार में। और डेट है इसकी 23 मई से 24 मई अर्रा बिहार में, फिर पटना में होगा ये 25 मई से 26 मई तक, और फिर मुजफ्फरपुर में होगा 29 मई से 30 मई तक। तो जो भूतपूर्व सैनिक हैं या फिर जो वीर नारी है, अगर उनको दिक्कत है स्पर्श से रिलेटेड, तो वो इस प्रोग्राम में जा सकते हैं, उनकी प्रॉब्लम सॉल्व करी जाएगी स्पर्श से रिलेटेड। आगे समझते हैं दोस्तों, एक ये लेटर है, किसी पेंशनर ने ग्रीवांस डाला था जिनका नाम है एच बी कोरेकर। इन्होंने PCDA अकाउंट ऑफिस को एक ग्रीवांस डाला जिसमें उन्होंने बताया कि मुझे एडिशनल pension का बेनिफिट मिलना चाहिए क्योंकि मेरी एज 22/4/1944 है। तो लेटर में क्या लिखा है, क्या जवाब दिया? Therefore presently you are not entitled for additional quantum of pension. अभी फिलहाल आप एडिशनल pension लेने के लिए एलिजिबल नहीं है। बिल्कुल सही जवाब दिया है PCDA ने, क्योंकि इनकी डेट ऑफ बर्थ के अनुसार इनकी 80 स्टार्ट होगी अगले साल, यानी 1 अप्रैल 2024 में। अभी फिलहाल इनकी रनिंग है 79, अभी इनका 80 स्टार्ट नहीं हुआ है, अभी 80 एज नहीं लगी है इनकी, इस वजह से इनको एडिशनल pension अभी नहीं मिलेगी। तो अभी यहां पे इन्हें रुकना होगा, अगले साल इनकी 80 इयर्स एडिशनल pension जो 20% है वो मिल पाएगी। आगे समझते हैं, एक और दोस्तों यहाँ पे ग्रीवांस डाला था एक्स हवलदार ने, भूतपूर्व सैनिक है, इन्होंने डाला था non receipt of honorary rank, यानी इन्हें ऑनरी Rank नहीं मिला, जिसके बेस पर इनको नायब सूबेदार की pension मिलनी थी, नायब सूबेदार Rank का बेनिफिट मिलना था।
तो यहाँ से रिकॉर्ड से क्या रिप्लाई आया जानते हैं।
As per record held with this office, you have not been granted honorary rank of Naib Subedar on retirement on the occasion of Independence Day 2003। यानी इंडिपेंडेंस डे 2003, यानी उस दिन आपको कोई ऑनरी Rank से नवाजा नहीं गया, जिसके बेस पर आपको कोई एंटाइटलमेंट नहीं मिलेगा नायब सूबेदार के Rank का। आगे क्या लिखा है, there is no provision for grant of honorary rank of Naib Subedar to Havildar respectively, यानी ऐसा कोई प्रोविजन नहीं है कि ऑनरी Rank आपको दी जाए अगर आप एक हवलदार हैं और उसका बेनिफिट आपको नायब सूबेदार के अकॉर्डिंग मिले। दोस्तों इसके अकॉर्डिंग तो ये बात यहां पे गलत साबित होती है। ऐसे बहुत से हवलदार हैं जिनको ऑनरी मिली हुई है और वो अपनी pension किसके लिए रखे? ऑनरी नायब सूबेदार की।
अब ऑनरी नायब सूबेदार कहना है कि हमें नायब सूबेदार की pension मिलनी चाहिए, जो 2006 से पहले आए, जिन हवलदारों को ऑनरी मिली उनको तो pension मिल गई ऑनरी नायब सूबेदार की, उनको एरियर ही मिला है 2006 से 2014 तक का, लेकिन वो डिमांड कर रहे हैं हमें नायब सूबेदार की pension चाहिए। लेकिन जो 2006 के बाद आए, जिनको ऑनरी ग्रांट हुआ हवलदारों को, जिनकी 24 से ऊपर क्वालिफाइंग सर्विस है, उनको pension मिल गई नायब सूबेदार की, क्योंकि 2006 के बाद एसीपी MACP लागू थी, इसलिए उनको बेनिफिट मिल गया। तो इस बेस पर इनका यह कहना है कि हवलदारों को ऑनरी नहीं ग्रांट हुई है, कोई प्रोविजन नहीं है, ऐसा नहीं है, हवलदारों को ऑनरी मिली है। उसके बेस पर जो 2006 के बाद आए हैं, जिन हवलदारों को ऑनरी मिली है, उनको नायब सूबेदार का बेनिफिट मिल रहा है। एक तो दोस्तों ये इंफॉर्मेशन थी, आगे समझते हैं। यहाँ पे अजय भट्ट जी एक ट्वीट कर रहे हैं, took review meeting today of canteen store department with senior officials. यानी अजय भट्ट जी ने एक मीटिंग ऑर्गेनाइज करी, एक मीटिंग रखी जिसमें ऑफिसर्स थे, कुछ सीएसडी के कुछ एम्प्लॉय थे, जिन्होंने सीएसडी के संचालन को सही तरीके से चलाने के लिए कुछ बात रखी। अब दोस्तों देखते हैं कि जो इन्होंने मीटिंग रखी, भगवान जाने इसका क्या रिजल्ट होगा आगे, क्या सीएसडी में जो प्रॉब्लम्स है वो क्या दूर होंगी, या जो बंटवारा हुआ है ऑफिसर्स और ओआरजेसीओ के बीच क्या वो खत्म होगा इस मीटिंग के अकॉर्डिंग, ये आगे देखने वाली बात होगी। लेकिन मैं चाहता हूं कि इस मीटिंग का एक पॉजिटिव रिस्पॉन्स निकल के आए, सीएसडी में जो भेदभाव हो रहा है उसको खत्म किया जा सके, और सीएसडी में जो ओआरजेसीओ को परेशानी हो रही है, चाहे वो सामान से रिलेटेड हो चाहे किसी चीज से रिलेटेड हो, वो दूर हो। तो दोस्तों एक ये मीटिंग रखी थी अजय भट्ट जी ने, जिसमें कुछ ऑफिसर्स भी शामिल थे। सीएसडी में जो प्रॉब्लम्स आ रही है उनको सही तरीके से दूर करने के लिए और सही तरीके से चलाने के लिए ये मीटिंग ऑर्गेनाइज करी थी। आगे समझते हैं दोस्तों, एक ये पत्र लिखा गया है, एक ये मांग पत्र है, और ये मांग पत्र किस लिए, जैसा आपको पता है देहरादून में कुछ ओ आर जे सी ओज ने कंप्लेन करी थी कि सीएसडी में कुछ दिक्कतें आ रही है जिससे ओ आर जे सी ओज को बेनिफिट नहीं मिल पा रहा है। तो इसके बेस पर इन्होंने कंप्लेन करी, उसके बेस पर कई ऑफिसर्स ने यहाँ पे एफआईआर दर्ज कर दी थी ओ आर जे सी ओज के खिलाफ। तो वो एफआईआर को वापस लेने के लिए भूतपूर्व सैनिक मांग पत्र लिख रहे हैं। बहुत अच्छा कदम है भूतपूर्व सैनिकों का, संगठनों का, जो ओ आर जे सी ओज का सपोर्ट कर रहे हैं। जिन ऑफिसर्स ने एफआईआर दर्ज करी ओ आर जे सी ओज के खिलाफ, वो निंदनीय है, अच्छी बात नहीं है, क्योंकि कोई भी समस्या है उसके अगेंस्ट बोलना ये कर्तव्य है, जरूर बोलना चाहिए, और उसके खिलाफ कोई कंप्लेन कर दे ये सही बात नहीं हो। तो दोस्तों एक ही आप मांग पत्र देख रहे हैं जो लिखा गया है, CSD canteen matter up to date in Dehradun Uttarakhand ex serviceman organisation has been handed over मांग पत्र टू सैनिक वेलफेयर मिनिस्टर श्री गणेश जोशी। और ये मांग पत्र लिखा गया था वेलफेयर मिनिस्टर हैं श्री गणेश जोशी, उनको। आगे समझते हैं दोस्तों, जैसा आपको पता है अगर आपको सीएसडी का स्मार्ट कार्ड बनाना है, कार्ड बनाना है, उसके लिए आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। तो ये सुविधा स्टार्ट हो भी गई है, काफी पेंशनर्स कर भी रहे हैं। दोस्तों इसका एक फीडबैक आया जो बहुत ही अच्छा आया है। क्या लिखा है? There is a very good response from smart card private limited Noida CSD smart card. यानी जो इन्होंने ये ऑनलाइन सुविधा करी है कि आप घर बैठे ही अपने स्मार्ट कार्ड बनाएं ऑनलाइन, ये बहुत ही अच्छी साबित हो रही है। और इसके बेस पर जो आपके कार्ड है वो घर पर पहुंचाए जा रहे हैं कुरियर के थ्रू। और कितने दिन में आ रहे हैं? लगभग 7 से 20 दिन में। तो अच्छा रिस्पॉन्स आया है पेंशनर्स का कि पेंशनर्स को सीएसडी जाना नहीं पड़ रहा है, घर बैठे ही वो अप्लाई कर रहे हैं और कुछ दिन में ही उनका कार्ड घर पर डिलीवर हो रहा है बिना किसी परेशानी के। तो बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स है। Nice initiative by CSD, well done CSD and great relief to the ESM. काफी ईएसएम है पेंशनर्स को रिलीफ मिला है इससे। अब वो कहीं बाहर नहीं जाते हैं, सीएसडी नहीं जाते हैं, घर बैठे ही अपना कार्ड बना लेते हैं और आ भी जाता है उनका। तो दोस्तों ये चीजें मैंने आपको समझाई। I hope इन जानकारी से आप संतुष्ट होंगे, सारी चीजें आपको सही से समझ में आ गई होंगी। वीडियो आपको अच्छा लगता है वीडियो को लाइक करें और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you so much.